हलो मित्रो नमस्कार आज आपको हम आलू की चिफ से जो की बहुत ही जल्द बन जाते हैं उसका आपको तरीका बताएंगे सिर्फ 5 मट में ही आप तो सबसे पहले आपने चार आलू ले लेते हैं थोड़ा बड़े से लेंगे और उसे पानी में धो लेंगे यह हमने अपने चारो आलू को दो लिया है इसके बाद आपन इसको अब छी लेंगे छिलनी की सहाइता से इस आलू को छीला जाएगा गंजी एक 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 गंजी में पानी ले करके छीले हुए आलू को इसमें डालते जाएंगे क्योंकि यह काले ना हो जाएं इसलिए पानी में डालना पर जरूरी यह सकता होती है यह देखिए अब हमारे चारो अलू छिल गए हैं और जो कि हमने पानी मडाल दी हैं इसे थोड़ा सा दो लेते हैं तो उपर का इसमें टस्ट इसका निकल जाता है अब इसके वाद फिर इसे हम किस्नी के द्वारा चिप्स के निकालेंगे अलू चिप्स के लिए मशीन बना आलू को इसे आप पतला कर सकते हैं मुसीन में अज्टरो मोटा कर सकते हैं इसे कि आप चाहें मोटा चाहर पतला कर सकते हैं कि इतना पतला करेंगा उतना ज्यादा आपकी चिप सच्छी आएगी और कुर्किले टेस्ट की आएगी पस हातों को थोड़ा बचाय रखना पड़ता है अंतिम में जब आलू छोटा हो जाता है तो हातों पर चोटना लगे कहीं बहुत ही आराम से और जल्दी से निकाला जा सकता है कि देखिए हमारे देवरा पूरे चारव वालू को किस लिया गया है अब इससे हम पुना फिर से पानी भे धोएंगे कि पानी पूरे ऐसे डाल देंगे और इसके बाद एक गंजी पानी और ले लेंगे देखिए दूसरे गण्जी में अपने हैं एकंदने के पानी में आलू के चीप से डाले हैं जो की पानी तो बि हैं दो प्रूसरी गंजी डाले अब देखिए दुबारा फिर हम इसे डाल रहे हैं जिसे कि उसका पूरा टेस्ट निकल के अब हम अकवार में डाले देते हैं कपड़े को क्या दुबारा फिर धोना पड़ता है एक एक चिप्स को अकवार पे डालते जाना है जिसे कि चिप्स का पानी निकल जाए और हालका सा सूप हो जाए जिसे कि तलने में बड़ा आसानी आती है और अच्छा होता जल्दी भी तल जाती है और कुरकुरे बनती है कि देखिए हम इसे अकवार में एक बार इसको एक एक चिप्स को बिच्छा देते हैं इससे कि चिप्स का पानी जो है या आलू का पानी जो है अकवार सोक लेता है इसके बाद एक दूसरे अकवार का अलू की चिपस के उपर तुनाए अकवार रक दे, हलकी हांस से बंगे ज़्यादा मेहनत के दवाब ज़्यादा नहीं देना है इसे की ऊपर का चिपस का पानी जो है वो भी अकवार में पुरा आ जाए अब देखें से हम निकालते हैं यह अब इसके बाद अलगवक पानी पुरा खवार में आ ग्या है अब इसके बाद फिर आंगे की प्रोसेस ए कढ़ाई कडाई गरा मोने के लिए रख दी है इसमें फार्चून तेल डाल दिया है अब इसके वाद इसमें अब चिप्स डालेंगे यह चिप्स हम डाल के देख रहे हैं कि और गर्म हो गई है इसलिए बहुत चूह तो है कि एक करके चाहें तो दूचार नाल सकते हैं हुआ है कि थोड़ा सा गैस का फ्लेम धीना कर लें कि इसको छनी से थोड़ा सा चलाते हुए रहे हैं कि अलट प्लट के अंदर होती जाएं चिप से कि अधिया है कि अधिया आट अ अधिया बढ़िया सी लाल हो रही है इसे ऐसे तेल में थोड़ा दबाएं जब तक बुलूले आएं तो मान लीजिए कि कच्ची है बुलूले जैसे बंद हो जाते हैं आना ये अंदर से तो फिर पक्की जाती है कि देखिए बड़िया सुनेहरे कलर के हो गई है अब इसे हम निकाल लेते हैं कि कितनी अच्छी लग रही है अब इसके पूर्ण है फिर से हम दुवारा उसी पेकार और तल रहे हैं कि यह गैस के फ्लेम को फुर्वा साथ पहले डालते समय तेज़ कर ले कोई भी घर में मेमान आता है बहुत ही जल्दी यह चिप्स बन जाती हैं कि फटा फट चार अलू निकाले उसको छीले और काट करके इस पकार तल देंगे बहुत इच्छी होगी घर में मसाले रहते हैं न काला नमक हो या मिक्स वाला कोई मसाला हो चाट मसाला हो इसको उपासे डाल करके सर्व कर सकते हैं बहुत अच्छा टेस्ट होता है बजार से लाने गिरुत नहीं होती है घर में आप स्वैम बना सकते हैं अब बहुत जल्दी बन जाता है जब तक ये बुल्बूले आते रहें तो मान लिए कि अभी आलू कच्चा है और बुल्बूले आने बंद हो जाते हैं तो उसमें कड़क पना जाता है लिएक कि नहीं रिए lö को देखें कितनी अच्छी दिख रही है बाधिया बहुत ही जल्द बन गई है देखेंगा बिल्कुल क currently है कुर्कुली इमिल्कु cały है टूट रही है फसक लास बहुत रही है इसमें आप मसाले डालिए और बढ़िया सर्व करिए और खुद भी तो चल सकता है किसी बगार कोई भी इसमें खराबी नहीं आती है कि निवाद